हेलो दोस्तों, मैं हूं अकरम, hindi tech चैनल में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको आधार कार्ड में नाम, address, mobile number, email ID, gender या डेट ऑफ बर्थ अगर आपको चेंज करना है, कोई मिस्टेक है आपके नाम में, तो आज इस वीडियो में मैं आपको ऑनलाइन कैसे चेंजिंग करते वो भी बिल्कुल फ्री में, उसके बारे में आपको बताऊंगा। ओके, तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप हमारे नए मेहमान हैं। ओके, तो फ्री है, कोई चार्जेस आपको नहीं लगेगा इसमें। तो सबसे पहले आपको ये U I D A I dot government dot in की वेबसाइट पे आपको जाना रहेगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए update request by post, post मतलब ऑफलाइन, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन आज मैं आपको update Aadhaar details online, online कैसे आप रिक्वेस्ट भेज सकते हैं उसके बारे में आपको बताऊंगा। ओके, तो प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखिए। तो यहाँ पे देखिए आप क्या क्या चेंजेस कर सकते हो। यहाँ पे डिटेल्स दी गई है, आप नाम, address, gender, date of birth, mobile number, email ID जो है आप चेंजिंग कर सकते हो इस प्रोसेस के थ्रू। ओके, तो यहाँ पे क्लिक हियर, यहाँ पे क्लिक करना रहेगा आपको। उसके बाद आपका जो आधार नंबर है वो यहाँ पे टाइप करना रहेगा। ओके, तो मैं यहाँ यहाँ पे आधार नंबर जो टाइप कर देता हूँ और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना होगा। पहले ये कैप्चा डाल देंगे थ्री नाइन नाइन फाइव, तो एक ओटीपी आएगा आपके mobile number, register mobile number पे, तो वो यहाँ पे टाइप करके लॉगिन करना होगा। अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो आपको ऑफलाइन फिलअप करना पड़ेगा, तो उसके लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आपको कैसे जो है भरना है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो भी आपको चेंजिंग करना है, नेम, Gender, डेट या Address. मैं Address चेंज करूँगा तो मैं Address पे क्लिक कर दूँगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए सी ओ, सन, डॉटर, जिसके भी मतलब नाम पे ये Address है, तो वो यहाँ पे आपको टाइप करना है, क्लिक करना है। ओके, तो यहाँ पे पूरा Address आपको भर देना है, जो भी है हाउस, ब्लॉक, अपार्टमेंट नंबर, उसके बाद स्ट्रीट रोड क्या है, लैंडमार्क क्या है, एरिया, लोकेलिटी, पिन कोड डालना है, सिटी डालना है, या विलेज में रहते हो आप विलेज डाल सकते हो। ओके, और आपका जो लोकल लैंग्वेज है वो भी चेक कर लेना है कि एकदम बरोबर है कि नहीं। ओके, तो पिन कोड यहाँ पे डाल देंगे, तो ये जो है village, city, Ahmedabad city, A P O, Sai Alam, ये हो चुका है। सबमिट अपडेट रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको बरोबर चेक कर लेना है कि आपकी कोई भी मिस्टेक तो नहीं हुई है Address टाइप करने में। अगर मिस्टेक हुई है तो आपको मॉडिफाई करना होगा। मॉडिफाई का ऑप्शन यहाँ पे नीचे दिया गया है, तो इस पर क्लिक करेंगे मॉडिफाई पे। तो यहाँ पे ठीक कर देते इसको इस तरह से। ओके, तो उसके बाद सबमिट अपडेट रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे फिर से।
उसके बाद यहाँ पे देखिए आई कन्फर्म ये बॉक्स है, इस पर क्लिक करना है और प्रोसेस पे क्लिक कर देना है, बरोबर एक बार चेक करके, फिर से चेक करके, ओके, ताकि कोई गलती ना हो। प्रोसेस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको Address देना होगा, प्रूफ, एक प्रूफ देना होगा आपको Address के लिए। तो यहाँ पे बहुत सारे पास आ, मतलब प्रूफ यहाँ पे दिए गए हैं, voter ID, ration card, driving licence, government photo ID cards, electricity bill, water bill, telephone bill, property tax, credit card statement. तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं आपको Address के लिए क्या क्या प्रूफ देना होगा। तो आप यहाँ पे आपको ओरिजिनल ओरिजिनल होना चाहिए, कोई भी डुप्लीकेट स्कैन करके या फ़ोटो खींच के आप नहीं दे सकते हो, तो वो आपका जो प्रोसेस है वो रिजेक्ट हो जाएगा। ओके, तो ये अपलोड हो चुका है। फिर सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बता रहा है कि आपका जो है जो भी डॉक्यूमेंट है वो ओरिजिनल से फ़ोटो ली हुई या स्कैन की हुई होनी चाहिए। ओके, और जो बताया है वही प्रूफ आपको देना है जो मतलब लिस्ट में आया था, voter ID bill, light bill, tax bill. Okay, नाम चेंज करने के लिए अलग अलग मतलब प्रूफ आएंगे। ये Address चेंज कर रहा हूँ इसलिए Address के लिए बता रहा है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये एवरेज टाइम जो है आपके वो बता रहा है कि पाँच दिन आपको लगेंगे लगभग प्रोसेसिंग होने में। उसके बाद यहाँ पे टिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक कर देंगे। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये रिक्वेस्ट नंबर आ चुका है, URN नंबर। इसको प्रिंट कर लेना है या डाउनलोड कर लेना है या आप कॉपी करके भी रख सकते हो ताकि आप बाद में आपको स्टेटस चेक करना है U I D U I D A I dot government dot in की वेबसाइट में, तो आप कर सकते हो। ओके, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching and stay connected.